आज हम रिव्यू करने वाले हैं सायोमी रेडमी नोट 11 प्रो मैक्स 5G फोन का इसमें हम रिव्यू और अन्बोक्सिंग इस वीडियो में हम करने वाले हैं दोस्तों अगर आप हमारे चैनल बना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे वीडियो को लाइक कर दीजे और कमेंट भी कर दीजेगा और वीडियो को बिना स्किप किये पूरा देखिएगा दोस्तों सायोमी रेडमी नोट 11 प्रो इस फोन के अगर हम बात करें इसके परफॉमेंस की तो दोस्तों 2.5 गेगा हर्टज सिंगल कोर प्लस 2.2 गेगा हर्टज प्लस 1.9 गेगा हर्टज का इसका कोर है जिसकी वैसे इस फोन की जो परफॉमेंस है वो बहुत अच्छी होने वाली है दोस्तों और बात इसकी डिस्प्ले की करूं तो इसकी डिस्प्ले का साइज है 6.7 6.67 इंच द र contexto सुन आख़ाब रूटफ रोल इसका जो है इस फर्ण में है और इसकी केमर की बात करूं को दोस्तों इसका जो तौन के मधेर 117 8 पीक्सल प्लस 5 viral प्लस 2 मेगागाे पिक्सल चार कैमरे इस phone में दिये गए हैं इससे क्या होता है दोस्तों इस phone से खीची गई image और वीडियो quality जो बिंदास होने वाली है background camera से क्योंकि इसका जो front camera वो 32 MP का है तो दोस्तों front camera की quality भी बहुत अच्छी है इससे आप बहुत काम कर सकते हैं वीडियो अच्छे से बना सकते हैं और selfie बहुत अच्छे से खीच सकते हैं दोस्तों दोस्तों इसकी battery pickup की बात करूँ तो पांच 5200 MHz की इसमें battery दी गई है और इससे पता जलता है क आपको जल्दी जल्दी charging की जड़त नहीं पड़ेगी और battery performance इसका बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों तो दोस्तों जैसे की आपको बता दिया है मैंने इसका जो battery performance बहुत अच्छा रहने वाला है क्योंकि इसमें 5200 MHz का battery लगा हुआ है और इसकी charging की बात करें तो बहुत जल्दी यह charge हो जाया करेगा phone इस phone की यही खास बात है और इसके इंडिया में price की बात करें तो इसका price जो है 20,000 के करीब आपको इंडिया में पड़ जाएगा दोस्तों अभी यह phone launch नहीं हुआ है जल्दी इंडिया में launch हो जाएगा और आप इंडिया में इस phone को प्राप् इससे भी अच्छी वीडियो किसी mobile से रिलेटेड आपको दू तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही